लो जीजा जी आ गए जीजा जी नमस्ते नहीं आज़े आज एट सब ठीट रहे न हाँ हैं सब ठीट अब आप आगए न शादी में रौनक आजाईगे हम तो शादी की रसमें होते ही यहां से चले जाएगे आप और आपकी बहनी आपक बसना जाएगे तयारी कितनी अच्छी की है ना नौट बैट इंश्माली नाने जी सो नाइस उसे नमस्ते जी और यह सारी समाला कितना मुश्कल होता है यह नो अच्छी क्या तुम्हारी सारी तो ट्राफिक सिग्नल की तरह हर दो मिनिट पर फिसल जाती है हाओ अच्छे से बंदा करो सारे नाने जी भूल गए थी आप कितनी प्यारी है अच्छी जो चुपा ना चाहिए वो तो चुपाती नी और मुझ चुपा कर भाग गए इस्ट्यूपिड गल मैं अच्छी हूँ आप भी बहुत अच्छी होगी ना और ये तो तो मैंने एक उर्टी उर्टी ख़बर सुन है विंड नियूज नाई एर नियूज प्रोसीड मैंने सुना है कि इस बार भी तुमने फर्स्ट क्लास से पास किया कोई बड़ी बात नहीं कोई बड़ी बात क्योंकि ये तो सिर्फ पास होती है हलो भाले ही मैं सिर्फ पास होती हूँ पर मेरी पसंद हमेशा एंग नंबर की होती है मेरा होने बाला पती फॉरन में रहता है राज कुमारों जैसे शान है उसकी इसलिए मेरी शादी ते तुम धड़ा के से हो रही है है ना रे हाँ सही क अब इतना भी क्या दिखावा करना, पता है अपनी पोती के लिए में कैसा लड़का ढून कर लाओंगी, जब उसकी एंट्री होगी, ब्लास्ट होगा, उसके आने पर भगवान खुद बैंगा दप लाओंगे, वह बादलों पर लिखकर मेरी पोती बने दून कर लाओंगी, जब इतना पुरा आसमान जब कि आप लाओंगी, तू आन्गी थाओंगी थाओंगी थाओंगी, यहीं और अजया जाँ! झाल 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 हमारा काम है हमें ही करना पड़ेगा चाचा पेड चाहे कितना भी लंबा क्यों नहो जड़े जमीन में ही होती हैं हम दुनिया में भले ही कहीं भी रहें जड़ तो ये मिट्टी ही है मिट्टी से प्यार करना मैंने अपने दादा से सीखा इंसानों से प्यार करना मैंने अपने बापा से सीखा और ये सारा काम अच्छे से करना मैंने आप जैसे बड़ों से ही सिखाये चाचा बहुत अच्छे संस्कार हैं बेटा, हमारी मदद के लिए शुक गया पूरी दुनिया में आप जहां भी देखो हर जगह मतलबी लोग ही मिलते हैं पर आप जैसे किसान जो पूरी जिंदगी लोगों की सेवा करने में निकाल देते हैं आपके हाथ धरती मा को नमन करने के लिए ही उपने चाहिए आप मुझे बस आशेवाद दीजिये चाचा, वही मेरे लिए काफी है हमारा आशेवाद तुम्हारे साथ है नमस्ते लिए तो बड़ी अची चलाते हो और तो हैंसम भी बहुत हो I like your attitude देखो वो कितना हैंडसम है दादे हाई आरे हाई हाई अंकल ये क्या हाई अंटी हाई तुम अखेले आये हो दामाजी कहा है यही तो है आरे वो रहा अपनी बंदी के सामने हीरोगिरी दिखा रहा है क्या अरे क्या हीरोगिरी दिखाऊंगा मैं अरे तुने मुझे आती हुए रास्ते में गाड़ी से धक्का दे दिया मैं चिला तरह आके रुख जा रुख जा रुख जा लेकिन तुने सुना ही नहीं देख मुझे कितनी चोट लगी है यार मैं क्या करूँ संसुर जी आप भी देखिए जद गिरा तो इतनी जोर से बत्तब लगा मुझे आप भी देखिए क्या पर चोट लगी है अंकल कंसकम आप तो देख लीजिया ना इसमें तो मिली सौदी इजद की भच्छी ओड़ा दी पथा नहीं कब सुद्री बाता है चलिए आप अंदा चलिए ना को बोलिए कि आकर मुझे बाम लगा थे आप अंदा तो चलिए पिज़ आता हूं क्या हाल होगा ना चाहिक पूछी ना काफी पूछी मैं तुछे नहीं पूछ रहा है समझ गया आगे बनो आया नाम तो सुना होगा ना बहुत सब्सक्राइब कर दूने अपना नाम नहीं बता है सरसो का स्था ओहो क्या किया रही हो तुम वेज़िटेरियन हो खाने के तो खिराना भी आता है दूसरों के हातों से खाना मुझे बहुत अचारता है मैंने किसी को बोल में सुना था कि मैं विलकुल आपना जैसे दिख्टे हो जैसे कुद ऐसा गाउं की लड़का इसारी से नहीं पढ़ती है बस अगर इस लड़की का बैंड नहीं बजाय तो मेर अध्या नाम भी आया नहीं थी ख़ई थीख्चन प्वधी होई तारी है लेकिन अच्छी लग रही है तू क्यों तिख्ली बना हो आया है बहुत कशें भी जाने कहा है पर देनी है यह यह नहीं पापर गचाई काफिक आप पर मज़े लगा तु उसे देकर तुटी की तरह प्रपड़ा रहा है यह देखो अगर तुम किसी हांसम लड़के से शादी करोगी ना तो जब देखो वह दूसरी लड़कियों को और हम लोगों को उसके पीछे CID बन कर खुमना पड़ेगा, अगर किसी ठीटा क्लड़के से शादी करते हैं, तो उसकी रानी बन कर रहेंगे, और वो हमारे आगे पीछे जोरु का गुलाम बन कर खुमेंगे, अरे वो देख, तेरा होने वाला पती किसी और के नेटवर्क को कुछ लड़कियां पॉप सॉंग की तरह होती हैं, जिने हम सुनकर भूल जाते हैं, कुछ लड़कियां रैप सॉंग की तरह होती हैं, जिने सुनते सुनते भूल जाते हैं, लेकिन आपको तो हम कभी-कभी सुनते हैं, अलका यागनी की तरह, पर याद हमेशा रहे जाती है एह वो तो बहुत फ्लाट कर रहा है उससे महलो help Debug में जाए भाई डायलग सही से बला ना मेन जैसा क्या रहा हूः वैसल करते है अयुब अयुक्त जा हूः मेरा बीछा क्यों पिंचा करे हो तूँब हाँ पास नाम नहीं बताय थुमने नाम नहीं बताया ना तुमने क्यों बताओं मैं? चाकु तो मुझ चाकु कैसी की पास? अजिता कह रहा हुतना अच्छर ठीक है शाम दू जो जा अपना नाम बता दो अधा नहीत बेश है मैं, बतना नहीं चारती अगर नहीं बताया तो मैं शादी नहीं करूँगा मुझे क्या लेना तुम शादी करो या ना करो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता समझे हाया बड़ा अगर नैना को ये बात पता चली ना तो वो खुश हो जाएगी शीवल अप्रीशियेट मी अगरो ये बात पता मैं ये तूली ना तूली मनेः पता मैं जिरी नहीं जैएगी ये जात मुझे प्रिश्टी ना टूली ना तोikeश्यां आपको गाउं घुमना था, मैं जा रहा हूँ, चलना है क्या? हाँ चलते हैं, यहाँ दाल नहीं गलने वाली, चलो हाँ चले, ओपर की पाड़ी से देखेंगे, तो हमारा गाओ बहुत ही सुद्र लगता, यहाँ, दूला कोन है, मैं हूँ यह तू है, तू है मेरे माई, तो सारे लोगों का ध्याल किस पर होना चाहिए, तुछ पर ही होना चाहिए, तो तू सल्मान घं की तरह डोले शोली खान हाँ, शोई और बाइसेट, शोई और सेक्सी थाइस, बस कर यारब तो शर्मा रही है, जिसने की शरम उसके भूटे करम, मेरे भाई, ध्यां रख, अटेंशन सीकिंग इस इंपॉर्टन तू अगर शादी से पहले तूने अपनी ताकत नहीं दिखाई, तो शादी के ग के गिवरे, गुषी आज तूने मिरी आँखेए, खोल दी. अब तू देखता आपस, आप से मैसना अंडर वेन में करें, तो लग जा काम ब रही है, तू एसे क्या देख रहा है, ओ ताइस, थाइस, थाइस, ए सेक्सी, थाईस. कैसे है राश? आहाँ प्रहसτο पतादाया रखे से लुख भी यह जो पर खेशम का पटीण हो आहाँ पर खेशा आरे ओ बेवकूफ आरे ओ बेवकूफ ये सब क्या पहन रखा ये तुमें दादी प्रहसो की तो देखो तो अग लगे तेरे एसे फैशन को जा पहले जा कर ठांके कपड़े पहने रहा है आपनी पलस चेक करने की उम्रा में हमारी पलस आपको समझ में नहीं आएगी रहने जीजे आप ओल्ड बॉर्ड आउच ओव स्वरी सॉरी इस ओके नो प्रॉब्लम वाव यू लाइक इस अफ़ोर्स तुन आएट जच इट? प्लीज खूल इस साइड आमेजिंग कैसे बनाए? डेली 200 पुश अप्स 100 बाइस और अब मैं थाईस पर काम करने वाला हूं सो नाइस थाईस ना? बहुत नौटी हो मुझे बाद में मिलना अकेले में एकसिसाइज सिखाने के लिए औके नौटी थाई थाई बेवे लेट्स डू उश्ट सी वज़वाद में मिलना कराटे कूंफू सब एक ही बार में सिखा दूंगी औके थूपे बाद कहीं का चलाओ थूपे बाद पर मैंने क्या किया? दाडू अरे कौन है रही वो रंगा दादा है चलो अरे रंगा दादा जी यह रंगा दादा एक किसान है लेकिन बात क्या है हम किसानों को तो इसी तरह मरना है इसी तरह हम खेतों के लिए लोन लेते हैं तीन सालों से ना तो बारिशी और ना ही भसल बैंक वाले इक के बाद एक नोटिस पे नोटिस बेज़ते जा रहे हैं और शर्म के बारे हर किसान को मजबूरन ये फैसला करना परता उसे आद्बते करनी परती है मरना हर चीज का हाल नहीं है दोस्त कोई हाल से उचना होगा मेरे पास कुछ पैसे है ये लीजे दादा जी ये रखिये मैं आपके सारा कर्ज चुका दूगा रहे दे बेटा अरे आप रख लीजे दादा जी अरे भाईया आप इस साल तो इनका कर्ज चुका देंगे लेकिन अगले साल फिर से बारिश नहीं होई तो यहां लटकने के सिवा कोई चारा नहीं बचेगा इंगे पास इस परिशान का कोई और हल तो पानी हां महिया जब हमें बारिश के पानी से फर्क नहीं पड़ेगा जब इन खेतों में नदी का पानी आजाएगा हमारी परिशानी भी दूर हो जाएगी अगर हमें भरपूर पानी मिले तो हम साल में दो बार फसल उगा सकते हैं तो फेर हमें लो लेने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी कि साल सारा कर्ज अपनी कमाई से चुका देंगे वाँ भरवाँ ए चल उठा उठीए रंगा रादा आप किसमत वाले हैं जो भाईया ने आपकी जान बचा ली भाईया यह आपके पैसे है चलते हैं भाईया और क्या हो यह तुम्हें साड़ी पहनते हुए देख रहे थे तुम परदा बन करके साड़ी नहीं पहन सकती थी बिल्कुल सही ढखकन खुला रहेगा तो बिल्ली की क्या गलती है बेश्रम कहीं के बेश्रमी की सावी हदों आपके रूज़र साथ अरे तो देखाई होगा ना और तुमने मैंने कुछ नहीं देखा जी तो उसके लिए बाद में मिलना बाद में वो क्यों बदमाश बड़े बन रहे हो ताला बोला बेबी मैं क्या भी भोला बन रहा था बाद में मिलना मुझी चलो रहे तुमसे दुदा में भाद में चक्कर क्या है कुछ समुझ में नहीं आ रहा है पर time तो बताए है यह नहीं भाईया हाँ बोलो खाना तयार है अभी हाई ऐस पोटो में इस सब्सक्राइए यह बाद दिखाना और यह बाद अज़गे लेन एवाट लिए पते हैं तीन जाल के थी तब की तुटो है यह वाले देख समय तो किने खुब सुर्मो भी ना आप रख की आप जिक्शी है ना वेरी नाइस है हॉद भूहले शहर रही तो है मुझाक मुझा लॉय मुझाओ भीजर को ऩी प Advent वे कॉटेन अरनुटिर, वन इभित के उचिए लिड़े सब्सकूर सब्सक्राम करतें! एक, दो, पुझे बाशी दो रुमोले, गीता, लड़ो खाएगी, पुझे भी, हाँ, तु भी खाले, ये ले, चल्ड़ सुसाली, सुसाली कबसे मेरे तिल को घोरी जा रहा है? तीन बार उसे मेरा तिल देखा, जैसे को तैसा, क्या मतलब? हम भी उसे छुपकर नहाते हुए देखें क्या, तु, शर्म हाया है या नहीं? लड़का इतना हैंसम है, इसलिए मैंने बोला, ठीक है तो भी बोल, करना क्या है? अपने लड़कों से कहेंगे, उसे अच्छा सबत सिखाए हजार रुपे लगेंगे? ठीक है भगरा कौन है? आर्या मुश्किल है क्यो? भूल जाओ आर्या को, उससे पंगा लिया तो हमारी बेंड बजा देगा जाने दो, करती तो पांच हजार रुपे लेती पांच हजार आपने मेरी बेंड की आति लादी जो मेले में घुम हो गई थी मैं ये काम करूँगा चाहे मुझे जान की बाजी लगानी पड़े ये एक भाई की शपत है तू भी शपत ले? मैं भी शपत लेता हूँ यहाँ सो रहा है, अभी मजा आएगा तू इस वक्त यहाँ क्या कर रहा है? ब्रो मुझे मेरे कमरे में नीन नहीं आ रही थी मैं यहाँ तेरे पास सो जाओं क्या? नहीं नहीं तू मेरे साथ नहीं सो सकता है पूरी रात यहाँ आँमार टांगे मारते फिरता है ठीक है तू यहाँ सोजा, मैं तेरे कम्रे में जाके सोता हूँ थांक्स यहाँ आजा मेरे साथ सोजा भाई यह चुपकर सोजा अधेक, जिसका मुटा का वाई ना वाई है, जाओ ठीक तम जाओ हाँ जाल कहीं मरना का रहा हूँ हाँ मुटा का वाई बहुत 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 हच एई, जल्दी बताओ, क्या हुआ मिशन काम याँ तुम्हें मारा उसे? सिर्फ मारा नहीं, तोड़कर आए यह यह क्या पारती तुमार हुप नाज क्यों रहे हो बे? बहुत आवाज आ रही है नाचो नाचो वैसे मैं उसे डल क्यू रही थी लगता है इनोने उसे माल नहीं एक काम दिया था वा वे मन लगा कर नहीं किया यही सरकारी काम है जो मन लगा कर दो हमारी गलती नहीं है तो? देखने माली की कि गifer ह। है आज कि किसे के दूरा है कि तो हमारे दूरा पतुरा स्वाइब मैंने तो ध्ization देखता अच्छा μαhertz फ़र इस बार गल्ती नहीं होनी चाहिए कि तो यह है कि to भाई, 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 अभी, तो फिर से आ गिया, थोड़ा उधर होजा, मैं यहीं सो जाओंगा, मुझे अकले सोने में डब में, प्लीज भाई, ठीक, सोजा, दुबारा वहां मत आना, तो भी यहीं सोजा ना, अचे रहे में, मैं अकले ही सो जाओंगा, क्या सिर्दर्द है वो देख, वहां सो रहा है वो, ठीक, आप चाहिए, अगर हिमाद है तो मुझे सामने आकर वारू ना, अगर मुझे गुशा गया ना, तो मैं बहुत रहूंगा, तीन दिन तक नहीं उठेगा आपो, क्या कहले हो, दो भी कितरा दोतिया हुसे अपे, तो आपे, तो आपे, मुझे भी, जल्दी करो ना, ऐहा, यह क्या था, वो तो सही सलामन घूम रहा है, अगर बधा, ऐसे गलती कसी दो हुए, बधा गलती रही होगी, चाहओ, उसे मेरे सामने जाकर मारो, जा पतानी क्या खाता है तुमनों यहां क्या कर रहो तुमने लिव गो गो खा औही ञाहि करें मेरी भी मुझे तो दाल में कुछ काला लग रहा है दाल काली नहीं है सर मा कस्ता में स्पेशल डूटी है पना यह मुझे दो चलो निकलो पर क्यों सर मैं निकलो चलो स्पेशल डूटी है कहां सीखा तुमने महंदी लगा ना अची है ना सूपर गीता हम कम हीर आओ सिट डाओ सिट डाओ क्या हो अधाली सी कितनी अची लगा यह ना इसमें तू भी लगवाले ने रुक लगवाले महंदी लगाओ इसे अ अरे लगाओ यह यह दिख क्यों निरा है दिख निरा है क्या अभी नहीं दिखा यह वो प्यान बंकरना सीदी हवा आरे है महंदी कराब हो रही है सॉरी प्लीज अच्छ प्लीज अच्छ प्लीज अच्छ प्लीज आज का दिन आज के दिन का कब से इतजा था मुझे आज आया है तो तकलीफ हो रहे है हलो हलो तो आपका रिष्टा तूट जाएगा यह सिर्फ इस घर से दूर जा रही है आप लोगों के दिल से नहीं पती के घर में चावल के बरतन को गिरा कर अंदर जाते हुए हर लड़की के मन में एक अजीब सा डर होता है अंकल और इसलिए मुझे लगता है मावाब को उसके अंदर एक आत्मों विश्वास भर के देजना चाहिए उसे आशिरवाद देना चाहिए कि वो जिस घर में जा रही है वहां हस्ते हस्ते चली जाए बल्कि उन्हें उसे ये समझाना चाहिए कि सहनशीन का सबसे बड़ा गुण है आपकी हिम्मत उसके लिए सबसे बड़ा तौफा होगी आपका आशिरवाद ही इसके परिवार में सुखलाएगा हमेशा खुश रहना बेली बच्ची सुपर बिल्कुत सही कहा तुमने बेटा भले ही तुम हमसे उमर में छोटे हो पर तुम्हारी बातों ने हमारे दिल को जीत लिया शब्धी नहीं बजे ये ऐसा पल होता है जब शादी का घर एकदम कुमसुमसा हो जाता है पर तुमने हम जैसे माता पिता को आज हमारी जिम्मेदारियों का एसास कड़ा दिया है मुझे गर्व है तुम्हारे माता पिता पर जिन हुने तुम्हें ऐसे संसकार दिये तुम कहां से हो बेटा? बेंगलूरू सर ये रह मेरा कार्ट ओ, NK Constructions सुना है मैंने हमेशा खुश रहो भाया जी जब से आप गाओ गये हैं तब से साहब को देखिये नप्पी ही रहे हैं पहले तुमने कभी नहीं पी फिर आप क्यों पी रहे हो देखिये डाड मैंने आपको पॉमिशन दी थी सिर्फ एक पेक पीने की आपको कहा था लाइट ड्रिंकिंग करना तो आप टाइट होके बैठ गये वो, तुम घर पर नहीं थे तो मैं अखेला पड़ गया था इसलिए पेक पर फेक पीता चला गया ठीक है लो ने पिए आपके बिना मैं भी कुछ नहीं हूँ अब यह नाटक बन कीजिए मैं आ गया हूना इसकी क्या जरूरत है बिलकुल नहीं नहीं प्योंगा ठीक है तो आप सो जाएंगे चलिए आपके बिलकुल नहीं हाइवे और एरपोर्ट के टेंडर के लिए खबर विजवाई है इन दोनों प्रोजेक्ट्स में से एरपोर्ट का प्रोजेक्ट बहता रहा है सर नो नो आइधिंग हाइवे इस बेटर प्रोजेक्ट्स क्योंकि उसमें हमें एक्सपीरियंस भी है यह हमारे लेक नया चालेंज होगा अगर हमें एरपोर्ट प्रोजेक्ट मिलता है तो हमारी कंपनी प्रोफाइल से इसको फाइदा होगा पर हाइवे में ज्यादा प्रोफित है यू दो नो प्रोफित इन एरपोर्ट हाँ बिलकुल आई सपोर फाइरपोर्ट सर्थ आई दू सर्थ इवन आई हाइवे वाला प्रोजेक्ट बहता है सर् मी तू मी तू सर्थ डिशिजन इस यूर्स प्लीज टेके कॉल इंकोड़द बादाहट.com प्लीज दू प्लीज दू हम यह डिसकॉस कर रहे है कि हाइवे प्रोजेक्ट बहता रहा या एरपोर्ट आपका क्या कहना है सर् यह सर वट जैन क्यों सर्वो करनाटक में केसार है तुगा भद्रा है और एक है हाँ लिंगन मक्की हालमती हारंगी हेमावती कोदसली वानी विलास सागर शांती सागर बसव सागर रिनुका सागर हरिद्रा, राजा लक्षमन गोड़ा कन्वा, कद्रा, भद्रा, सुफ़ा टोटल, वहां सत्रा मेजर डैम्स है पर हमारी कंपनी ये डैम बनाएं इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि हम गवर्मेंट को एक प्रपोजल भेज़ें बट वाई? लाइफ सेवियर लाइफ सेवियर? फर हूम? फार्मर्स फार्मर्स? वाई? जब ही हम बड़े बड़े इंवेंटर्स की बात करते हैं तो हवाई जहाँ सैटलाइट और बिजली इंवेंट करने वालों की बात होती है लेगिन मेरा मानना है सबसे बड़ा इंवेंशन और उसे इंवेंट करने वाला किसान और उसकी बसल है अगर इंसान का पेट ही नहीं भरा होगा तो इंवेंशन कैसे करेगा? पर हमारी कंपनी को इस प्रोजेक्ट से कोई फाइदा नहीं होगा? हाँ मैं समझता हूँ हम बिजनस कर रहे हैं और पैसा कमाना हमारा मकसद है पर हम हर बिजनस से सिर्फ पैसा कमाने के बारे में नहीं सोच सकते हैं हर इंसान जो खाना कहा रहा है वो उन किसानों का करज़दार है अगर किसान ने खेती करना छोड़ दिया तो हम लोग जिन्दा नहीं बचेंगे अगर आजकर हम देखे हैं तो किसान का हल म्यूजियम में नज़र आता है लेकिन जो डैंग हम बनाएंगे वो हर उस किसान के जिन्दगी में एक बदलाव लाएगा जो साल में एक बार फसल उगाने के लिए अपनी पूरी जान लगा कर मेहनत करता है इससे उनके खेतों को पूरे साल तक भर पूर पानी मिलेगा अगर पानी है तो फसल है फसल है तो किसान भी है और अगर किसान है तो देश है मेरे पास इससे रिलेटट सारे डॉकिमन्स रेडिये है अगर उसे व्रोकने के लिए मैं अपनी पावर का इस्तेवाल करूँगा मीडिया वाले हंगा मांगा करतेंगी तो ये मामला तुम ही संभालो ठीक है ये रहा मेरा विजिटिंग कार्ड एसी रूम में आराम से बैटकर सडके और बिल्लिंग्स बनाने की बजाए जिस जगे पर हम केमिकल फैक्टरी बनाना चाहते थे तुम उस जगे पर किसानों की हालत सुधारने के लिए डैम बनाना था तो मेरे अंदर जरा भी शराफत और सहें चीटा नहीं है अगर तुम मुझसे दोड़े तो तुम्हें मार पीट के हास्पिटल पहुँचाने के बारे में नहीं सोचूँगा सीधा तुम्हें यमलोग पहुँचाने थोड़ा बहुँ दर लगा की नहीं लगा हाँ एक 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 कार्ड दिया उनका विसिटिंग कार्ड हूँ नही göre seguro कि तुक उए से दोले कि ठुक सुद्ट। कार्ज्ड करे भी बिया उनका तुका वीडियो बुका दोल्क किरिक वीडियो शेम शीमशन वीडियो एसो टचनि कि नहीं हुड किल गर्कम वे तुका बड़ी का 70 वाम वे वे पार्व weaving जब कोई किसी राज दरबार में आकर राजा को धमका कर चला जाए और राजा उसे इस बात की सजाना दे तो समझ जाना चाहिए कि राजा के राज जी की रक्षा करने के लिए उस राजा का एक यूवराज भी हो सकता है तेरा बाप कोई हीरो है क्या हर बेटे के लिए उसका पिता उसका हीरो होता है और हर बेटा अपने पिता के लिए हीरो होता है और होता है मुझे तेरी आँखों में डर नजर आ रहा है, टेक केर अगर मेरी बात नहीं मानी तो बहुत मारूंगी मा, मैं यह नहीं करूंगी मैं तेरे पापा की तरह तेरी हर बात नहीं मानने वाली तुझे बैंगलोरू में ही रहना होगा और होस्टल में रहकर पढ़ाई करनी होगी पापा लक्षमी क्या कराभी है जीके में बताईए ये बच्ची भी तो पिछले दो सालों से अपने माता पिता से दूर होस्टल में रह रही है न और सुन अगर तो बिना वज़े यहां वहां शहर में घुमी न तो तेरी टाउंगे तोड़ दूगी लक्षमी जब तक इसका मन यहां नहीं लग जाता तब तक हम कुछ दिन पैंगलोरू में ही रह ले आप जाएए यहां से आपकी मज़े से यह इतनी विगड़ गई है ऐसी बात नहीं है माजी माफ पापा प्लीज मुझे अपने साथ ले चलिए अटलंगे यह बinté मुझे है है हाण हाण शक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्छ तो मES ITS? Sованज़ क्या हुआ तुझे मेरा इस शेर में बिल्कुल मन नहीं लग रहा ना ही कॉलेज में और ना ही हॉस्टल में मैं घर वापस जाना चाहती हूँ शुरू शुरू में सबको ऐसा लगता है पर धीरे धीरे आदत हो जाती है चल चल के सोते हैं तुम जाओ, मैं आती हूँ आर्या, क्या सोच रहे हो बेटा कुछ नहीं पापा, बस वो डान प्रोचेक के बारे में सोच रहा था इतना मत सोचा करो बेटा, एंजुआई और लाइफ इस पार्टी टाइम मैं पापा, मैंने लाइफ में पार्टी वाटी बहुत कर लिए आपको नहीं लगता कि आप थोड़ा सीरियस हो जाना चाहिए ठीक है अब जाने दू वैसे तुम तो शादी में गए थे ना ए पापा अरे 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 को लो को सुनो तो सही वहाँ कोई लड़की वाड़का भी नहीं रही पापा सही टाइम पर बता दूँगा टाइम हाँ मैंने अपनी पूरी जिंदगी बस काम करने में निकाल दी और इस पीच तुम सारे बच्चे कब बड़े होगे मुझे पता भी नहीं चला इस बात का मुझे कोई दुख नहीं क्योंकि मुझे अच्छी तरह बता था कि जो मैंने जी पाया वो जिंदगी मेरा बेटा जरूर जीएगा अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि तुमने अपनी जिंदगी जी ली है हर किसी की जिंदगी में अपनी खुशियां होती और अपने कम भी होते है लेकिन बेटा मैंने जिंदगी की जो खुशियां मिस की चाहूंगा उन्हें तुम जीव पापा हर पिता अपने बेटे से हमेशा कहता है कि पढ़ो और काम करो लेकिन एक आप हैं कि मुझे जिंदगी जीने के लिए गह रहे है पापा योड और वोल्स बेस्टफादर योड़ बोल्स बेस्टफादर क्यों बेशादी हो गई तो दोस्त को भूल गया है हाँ काय के मज़े तुझे क्या पता मेरी हाल डॉम ठीक हो बावी तैंक यूँ वैसे आप कैसे है ठीक हो जी रही हूं इनकी क्रिपासे क्रिपासे कितनी जूटी है ये यार सुनना मुझे तेरी एक हेल्प चाहिए थी है तु बोलना क्या चाहिए मैं अपनी जान दे दूगा तेरे लिए जान नहीं चाहिए यार मतलब मैं उसके स्वभाव की बात कर रहा था बहुत बड़ी गुंडी है वो ये मत भूल की तु मर्द है यार मर्द अबे जब से शादी हुई है तब से मैं भूली किया हूँ कि मैं मर्द हूँ अबे क्या बोल रहा है कम ओन बी अमैन भारी आवाज में उसके उपर चिला कहा आप जाएगी वो सच्छी हाँ आजमा के जेख कुशिश करता हूँ हे सुनो क्या है यह कुछ ने चलाट जाए यहां से तुझे यहां पर किस ने बुढ़ा है हे नेना हाँ बोलो मुझे गीता का नंबर दो किस लिए उसकी कॉलर रिटून मुझे चेक करनी है तुमें इससे क्या तुम बस नंबर दो ठीक है तू अंदर आखो ले लो अरे भाई का अप रही यह लगता है अगर मुझे पहले पता होता ना पहले सी भारी आवाज में बात करता हूं से यह होई ना बात यह बेटा तो गया अजकाम से तो ए गियम यहर नंबर तुमें शादी में मेरे साथ रोमांस करना चाहिए था पर तुम दूसरी लड़ क्यों के साथ फ्लर्ट कर रहे थे फ्लर्ट? वो क्या होता है बेबी? आच्छा, चूटे मकार कहीं के उसका नबर चाहिए दू नबर बेबी, नबर में अपने लिए नहीं भाई के लिए मांगा है अच्छा भाईया हाँ कहिए भाई आपने इंसे नबर मागा क्या? नहीं तो कहों चले? नंबर मिला क्या? मिला तो दे ना अई च्छिट में ब्रो उसने मुझे ऐसे पीजा जैसे मिक्सी में केला पीज थे कोई बात नी या बीवी ने मारा है ना उसका हाथ बनता है तुझके मैं तिसी को नहीं बताऊँगा उसका नंबर देना यार उसने मुझे कई दिनों तक पीटा तेरी बज़े से आज भी पीटा गया भाड में जा तू अबे वहां मचा वहां तेरी बीवी है यार नंबर देना पीज नहीं मिल सकता समझा क्या करूं मैं यहां तो मेरा बिल्कुल मन नहीं लग रहा आरिया को कॉल करूं क्या हाँ लगा की देती हूं अबे क्या है उसका नंबर देना पीस नहीं मैंने पीस यार अलो कौन है तो तो ए आरे देना आरे चोड़ना मैं नहीं दे सकता किसका फोन था थू थू किया चारू वो कौन है ए लीना तुमारा ही नंबर है न तुमने फोन किया है क्या मैं ही हूं आज तुमें मेरी याद कैसे आ गई वो मुझे तुमारे चोटी सी हेल्प चाहिए थी हां ओके मैं तुमारे लिए कुछ भी कर सकता हूं दो गंटे रुको मैं फ्लाइट पकड़कर आता हूं ने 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 ऐसा मत करना मत करना मतलग मैं बेंगलूरू में हूं हाई गीता वाट अ सप्राइज मैंने तो सोचा ही नहीं था तुम मुझे फोन करोगी मुझे तो लगा था कि तुम मुझे भूल गई होगी शुक्र है कि तुम्हारे पास मेरा नंबर था मैंने तो एक्सपेक्टी नहीं किया था कि हम इस तरह मिलेंगे तुमने मुझे फोन किया था ना हेल्प करने के लिए क्या बात है बाइक हाँ बाइक तुम्हारे पास कार नहीं है कार चाहिए तुम कहीं जाना चाहती हो क्या तुम बाइक पर चलते है ना करार या यह तो बात ही नहीं कर रही है अच्छा, कॉलिज में सब ठीट तो है ना, किसी रिष्टेदार के रह पे रुकी हो क्या, अच्छा तो पीजी में रुकी हुई हो, वो मतलब हॉस्टल में रुकी हुई हो, अरे, तुम नहीं कुछ बूलो ना, मैं अकेला ही कबसे बखबख किया जा रहू, लोग सोचेंगे म टपोली हुप टपोली मतलब? चलो, शुकर है कि मुझ तो खोला, सवाल बूजने के लिए इस है, टपोली मतलब मैं ओ, अच्छा सुनों, हम दोनों ऑटो में чल सकते हैं कि अच्छा हा मैंने लोगों को पीछे बैट कर बहुत कुछ करते हुए देखा है, पर तुम तुनों तो इद्दम चुप चाप बैटे हो, शायद गाना अच्छा नहीं लग रहा है, कमान, एंज़ाए दे मिल्जिक, या! हो, हां, तेरा है होना, तुसको अपना है माना, भा, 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 बैयाँ डिटी, क्या गाना चला है, सुपब, I love you! फैंग्यू, पैंग्यू, फैंग्यू, मैं ऐसे गाने आप जैसे आशिकों के लिए ही लगाता हूं, हेई! आटो रोक।- मेने कहा आटो रोक। रोक। रोकता है ना? आशी के से अच्छ लगते हैं. क्यों? हम तुझे भाई दायें जैसे महीं लग रहे हैं? बड़ाया आशी क्या बहुत कर रही है मेडम? इसमें गुस्सा वाली क्या बात है? गुस्सा है इसके गुस्सा भी न करूँ इस ओटर में बैटर ही नहीं चाहिए चल बाँ ए ए गीता अब जाओ या रुकुन आप जाओ कल सुबा दस बज़े हो असल के पाहर आजाना लगता है लड़कियों को टाइम पर आना आता ही नहीं है मुझे तो दस बज़े आने को प्ता है और खुद अभी तक गायब है मेरे साथ खेल रहा है तू रोके हम रट अब मैं समझ गया तू पक्का चीटियों की रानी ही होगी तभी लड़के से इतना दूर भाग रही है अगर मेरा गैस सही है तो तुम्हारा नाम गीता ही होगा बाई चलो अच्छा है तुम हज भी सकती है अब चले हेलो मैडम ये आटो और बस का चक्कर रोज रोज नहीं चलेगा और इस बाईक को मीलो कीच कीच कर मैं अपनी तांगे नहीं तुणवा सकता प्लीज बैट जाओ अग्सिडेंट भी हो चाए मैं ब्रेक नहीं लगाऊंगा मदर प्रॉमिस अगर मुझे ब्रेक लगाना पड़े तुम्हें पहले ही बता दूंगा इतना तो भरोसा करो यार फ्रेंड हां फ्रेंड अ फ्रेंड अव इंप ही अ अगरी वे इसे बच्चे पहली बार झूले पर बैठने से डरते हैं लोग देखेंगे तो सोचें के मैं तुम्हें किडिनाप कर रहा हूं देखो मैं तुमें एक इंच भी टच नहीं करूंगा प्लीज आराम से बैठ पहले तो उसने भाव ही नहीं दिया, फिर उसने कहा फ्रेंड, बाद में बनेगी गल्फेंड, और आखिर में बनेगी वाइफ, फिर होगी जंड लाइफ, यार तो कुछ भी बखवास करता है, चुबे, अबे, तो इन बीवियों को जानता नहीं है, अगर मान लो खाते हुए मुँ में बाल आ गया, तो हमने पूछ लिया कि कैसे, तो बोरी हवा में उड़कर आ गया होगा, निकाल के खालो ना चुब चब, और जब हम काम से घर वापस आया, अगर उन्होंने हमारे कपड़ों पर बाल देख लिया ना, तो कोई बारिश नहीं आएगी, कोई हवा नह जाएगा, ये भीविया ना, बनाई ही भगवाने हमें पीस-पीस कर मारने के लिए, अगर मैं पीएम बन गया मा, तो ये शादी का सिया पाही बैं करा दूगा, बस चुप करा, बीवियों के बार में ऐसा मत बोल, लड़किया ही घर को रोशन करती है, तुने वो गाना नही कितनी देर से, बहुत टाइम हो गया, तुससे अच्छा तो दोस्त होई नहीं सकता, थैंक तुने की देकी, चलता हमा, खैल रखना, थैंक यू, बाई-बाई, बेस्ट अब लग, आते रहना, बेबी, बेबी, बोलो बेबी, सुनो देखो तो, आस्मान कितना अच्छा लग अच्छा, कहाँ, हम किसानों के लिए, हमारे खेत ही हमारी जिम्या, जो डैम, आप नहां बन्हा रहे हैं, उससे हमारी जिम्या फिर से रौशन हो जाएगे, आप हमारी जिंदगी में भग्वान मन कराए, हमाके अप्तियां में है, ये आप कैसी बाते कर रही है, ये तो मेर मेरा फर्ज है आपकी तरक्य होगी तो मुझे खुशी होगी मैंने डिसाइड किया है ये पूरा डैम प्रोजेक्ट मेरा बेटा रखू देखेगा मिनिस्टर बार फोन किये जा रहा है बहुत बार फोन कर सुपह भाई आदे बार बात कर ले नहीं तो गरबर हो जाएगी और उसको मैं जवाब क्या दू कि हम उससे पिट कर आए हैं एक एक तो देख लेंगे भाई जिनकी वज़े से ये हालत ही है उस डैम प्रोजेक्ट को त किसी भी तरह रोक कर रहूंगा अब तक तो ये काम उस मिनिस्टर का काम था लेकिन आज से मेरा काम है तू प्लैन बनाए जल्दे ऐसे अचानक कैसे आना हुआ आने से पहले फोन भी नहीं किया बस बेटी से मिलने कमन हुआ तो आ गया कुछ खास नहीं आप एक बार चरके फैक्टरी देख लेते तो अच्छा होता तुम हो ना फैक्टरी समालने के लिए जीवा जी साम मंदर ले चलो ठीक है साम पर मंदर क्यों गीता को फोन किया था वो वही है मैं उसे जरा सर्प्राइज देना चाहता हूँ साप जी कौन से मंदर जाना है अरे जो रास्ते में है अरे ये तोने क्या क्या शिवा साप सी सवे है क्या किया तुने दिखता नहीं क्या करेगा बंदर और जाके मोटत sich लोगिवा घ्रटा करता है लिए जिक्षारा केडं़ी अरे डीशक खाता है तुम क Connie में है एए जीवा बस चलो बैर चलो रहे बत्रो जीवा ए जीवा जीवा ने बात कर रहा है जीवा नवी कर रहा है कर दो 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 वं डॉल कर दो जीता आप एक मिनट यह त्योहार है मेला लगा है आर्या एक फोटो लोगा ब Montई श करो ओक लोड़को लोड़को आत्राू तु में बताई ना मुझे पफ़त बोफ नहीं है फिर भी क्या शारी फोन दो मुझे फोटो स डिलीट करो मुझे तो अपना फोनution देडे होया नही फोन दो मुझे पास मता ना पीछा दो फोटो स डिलीट कर दो तुम्ह常 से फोटो स कासे आई कब कीजी तुमने मेरी फोटोस, तुम्हारे फोल मेरी फोटोस क्यों है, वस वैसे ही तुमने मेरी फोटोस रखने है, तो क्या, तु मुझसे प्यार कनने लगे हो, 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 त एपक्रणा लो 어디 तो है, एपक्रोंचक आगले झाल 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 जीता जीता तुम घब्राओ मत इस दर्की को कुछ से होगा इसकी फिक्रतों मत करो तुम जाओ जाकर उन राक्षासों को खतम करो तुम चाल कर दुम जाओ पिल्समाद कर दुम जाओ तुम जाओ धिसक्रतों मत करो ओंग करना पराजलênio कर दो डिल भी जो! एई! लुष्या, परता हैं, चैनक update your the चैनक八ना, still live the श्रौब करेखब, का कज दो ले फिर स्प्रभ्व का भी त्रौब कें श्रौब को रेम, एद़। क्रियों मत ज कर तान पालेव क्राफ कि तो पादकार कर दूद तो you जब रावर ने सीधा कुछ हुआ था तब श्री राम वहा नहीं थे लुंसों ओ सब्र्स À भुा इस ही लिए उस दिर मावर ज़िए था जे उस दिन रावर डू हुआ जिए तु हमकिन्च रदाम ख़刊 तु ही तू किसे के हत्यारे भी बन जाओ यह this movie is encoded by Baba HD.com she's okay now you can take her thank you doctor welcome phone to utha le hostin java okay hi papa पापा, क्या बात है पापा, आज आप थोड़े डिस्टर्ब लग रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं पेटा, पापा, क्या बात है, as usual, are you sure, बस काम की वजय से, वक्त आने पर, तुम्हें सब कुछ बता दूगा, अच्छा, राम मुझे बता रहा था, कि तुमने दो दिनों से कुछ कुछ भी निखाया है, ऐसे क्या बात होगी, बताओ तो बेटा, कुछ नहीं पापा, बस थोड़े सी ओफिस के टेंशन है, are you sure, yeah, भगवान हमें रोज खाना तो देता है, पर बीवी ये फैसला करती है, कि बिरियानी खानी हैंगी घास फूस, इसलिए कभी भी बीवी को नाराज मत करना, वा, सूपब डायलोग्स, अगर इस किताब को पढ़ने के बाद मैं अपनी बीवी को कंट्रोल कर पाया न, तो मैं तुम्हें शेर की खाल वाला कोट तोफ़े में दे दूँगा, अपनी नाराज बीवी को मनाना कैसे है, यह मेरे काम की चीज है, अगर आप अच्छे से तयार होकर पर्फ्यूम्स लगाकर जाकर उसे गले लगाकर किस करोगे, तो उसका गुस्सा छूम मलतर हो जाएगा, अरे वा, वा, क्या आइडिया है, अरे सुनो, क्या है साब, मालकिन का है, अरे वो तो दो साल पहले ही मर गई ना साब, अच्छा सेलरी मिल गई, इसलिए तुम्हें मजाग सूझ रहा है क्या, मैं अपनी बीबी की बार में पूझ रहा हूँ, वो तो दो घंटे से घर में ही नहीं है ना, कहां गई है, चट प मजाग, मजाग करना जरा बन करो नहीं तो एक मिनिट मैं घर से भार निकाल दूँगा, है, हस क्यों रही हो, मैं तो पहले से इच बार हूँ ना साब, पंच, लंच टाइम पर आना बताता हूं तुझे, बेबी, आज मैं तुम्हें एक प्यारा सा बेबी दूँगा, बेब मैं तो एक दम तरो ताजा तो हजार उपे का नोट हूं, यह बैन हुए एक हजार के नोट को क्यो चूँगा, सही का ना, क्या बोलो बेटा अरे माजी इन सब की क्या ज़रूरत थी तुम किसानों की बूर का कितना खयाल रखते हो हम सब के लिए कितनी महनत कर रहे हो तो हम तुम्हें खाना नहीं खिला सकते क्या बेटा अरे तुम को खिलाओ ना गीता मेरी बात मानले आर्या को पुम कर ले कर ले ना गीता आर्या गीता रो क्यों रही हो तुम्हें मापा की सब ये ठीक नहीं है क्या हुआ अरे बदबस दोस्त यहीं रोख दो अर्या कहा जा रहे हो तुम्हें तो अपने घर जा रहा हूँ क्या तुम साथ नहीं आओगे मैं आया तो शायद वो गलत सोच लेंगे तुम जाओ ना कुछ नहीं सोचेंगे वो तुम तो मेरे दोस्त हो ना फिर से इसका दोस्ती कराख शुरू हो गया बोलो हाँ दोस्त दोस्त सिर्फ दोस्त अच्छा चल निकल बेटा बाई पापा यह सब कैसे हुआ कुछ खास नहीं बेटा बस बीपी लो होने के वज़े से बेहोश हो गया था बेबी डोन्ट फ्राइ क्राइ आइनो गीता हाँ तुम्हें किसने बताया कि तुम्हारे पापा बीमार है वो दादी मुझे लगा डोटल का खिला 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 फेस देखकर इसके पापा एकदम ठीक हो जाएंगे इसलिए मैंने फोन कर दिया था लुक एट हिम हाव शाइनिंग पर तुम्हाई कैसे है दीदी क्या कुछ रही है क्या फरक पड़ता है कि वो कैसे आई हो बस आ तो गई है न पापा अपने का था न लो बीपी हुआ है यह कैसे हुआ पिछले कुछ दिनों से जीजाजी बहुत परिशान है जब से बैंगलूरों से आए हैं तब से कुछ ठीक नहीं लग रहे क्या हुआ पापा बताईए मुझे दरसल बेटा अब धरने की बात नहीं है भाई साथ थोड़ा ठाक गए हैं कुछ दिन आराम करेंगे तो ठीक हो जाएंगे अरे तुम लोगों ने यहां भीड क्यों लगा रखिये क्यों खड़े हो यहां पर जाओ जाकर अपना अप्ता काम करो ना जाओ तु जिंता मत कर बेटा तु जाओ बेटा जाकर आराम कर जाकर जाओ जाओा राम भीड जाओ जाओा जाओा यह जाओा प्रईवर जाओ जाओा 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 वाओा मैद बना प्रु प्रॉब पतायत उईचaire ब्रो तो ये भी नहीं पुछेगा कि ये सब कैसे हुआ पत्नी हाइवेग पर पती के साथ बाइक पे जा रहे थी और गिर गई बेचारी कितनी चोट लगी होगी उसे अरे उसे मुझ हुआ होगा तो उसका पती उसे देख लेगा तुम मुझे देखना भाई मेरी आलब तो इस घर में खराब गाड़ी की तरह हो चुकी है तो अभी में नहीं पुछेगा कि ये सब कैसे हुआ अगर मैंने पूछा तो तो अपनी इज़त बचाने के लिए जूट बोलेगा कि बात्रूम में गिर गया है न मैं तुझे सब सच बताऊंगा तो बता मेरी बीवी ने मुझे मारा क्या बोल रहा याँ तेरी बीवी में इसनी ताकत आई कहाँ से उसने अखेले नहीं मारा उसने तो तो थिरिक मेरा थोभड़ा भी गढ़ा है अरे दिखा तो मेरी नौकरानी ने मारा मुझे इतने बुरे दिन आगे नौकरानी से पिट रहा है तू? मैंने उसे अपनी बीवी समझ कर गल्दी से गले लगा लिया. अपे तू भी ना, गले लगाने के बाद भी पता नहीं चला कि तेरी नौकरानी है या तेरी बीवी है. लगा तो था, पर मैंने सुचे शायद मेरी बीवी सुधर गई है और उसने भी मुझे गले लगा लिया. नहीं, तू अज़े नहीं सुधरेगा, मैं तुझे अभी सबक सिखाता हूँ. भाबी, मैंने जुनाएं कि आपकी नौकरानी बहुत सुन्दर, या अपना पती बना लीजिए या आपकी नौकरानी है. मेरे किताब, किताब कहां गई? कहा जा रही हो? बेंगलूरू जा रही हो. मैं तुम्हारे पापा, तुम्हारे ये लड़का ढून रहे हैं. मैं उसकी से शादी करूँगी, जो लड़का पापा को पसंद आएगा. वैसे एक बात कहूँ आपसे. आप अपने लिए भी एक लड़का ढून लो. माँश्या. बाई. तुम्हारे तो एक्जाम्स हैं ना? हॉस्टल में पढ़ाई करने के बजाए, तुम मुझे ये यां मंदिल में क्यों लेकर आई हो? ओ हो, इतना भी नहीं पता तुम्हें. एक्जाम्स में पास होने के लिए भगवान को तुम मनाना ही पड़ेगा न? अब एक और मंदिल है? अब बस ये आखरी है, चलो. एए, गीता, क्या हुआ? तुम थग गई हो क्या? मुझे हो जाओंगी, मेरी प्रार्थना दूरी रह जाएगी, मैं प्रार्थना तो करो, मैं बताता हूँ. एगीता, ये देखो, पूरे मन से भगवान को याद करो, ये दिया बुझना नहीं चाहिए. क्यों? तुम प्रार्थना तो करो, मैं बताता हूँ. प्लीस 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 प्रभु आरे, यह तो भुझ गया इस पाःतो का फेलो जाओंगी अब एक बात फिर से प्लीस प्रार्थना करो एक बात फिर से // करो न प्लीज, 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 प्लीज और ये दिया बिना बुझे जलता रहा, ये मेरी कोशिश का एक फ़ल है। थोड़ी बहुत कोशिश तो करनी पड़ीगी ना। सब कुछ भगवान पर छोड़ देंगे, तो वो बेचारा कितना कुछ करेगा। हम बिना कोई कोशिश करें, भगवान पर सब को छोड़ दें, तो क्या भगवान भी हमें वो चीज दीगा है। देखो गीता, तुम पढ़ो, जितना आता है उतने में एक्जाम लिख दो, फिर बाकी सब भगवान पर छोड़ दो। मुझे हास्टल जाना है। लेकिन क्यों? जल्दी से हॉस्सिल ले चलो क्या हो अगीता, मैंने कुछ गलत कह दिया क्या? ओहो मुझे, मुझे पढ़ाई करने है। क्या हो पzdर करें जो सुबस्क्ता है तो było करोके एक स्पार982 टारधी लुड़े स्पार वीक जगजान ही जरने हो जरने कि एक जया ही जिलो से 화 games झार प् 성त के कि एक एक झार मोणकLR मडलेन मिस्टर शंकर, कोर्ट ने नोटिस बेजाए, आपको अरेस्ट किया जाता है इतने भोले बनने का नाडक मत करो इस जगा पर केमिकल फैक्टरी बनाने के लिए तुमने इन किसानों की जमीन को हत्याने का प्लैन बनाया तुम्हारी ही कंपनी की साइन की हुई फाइल है मेरे पास जिसमें लिखाए कि यह जगा पर केमिकल फैक्टरी बनेगी सेही निचर यह लग लिए जान बोज कर ही तुमने गंदा माल इस्तेमाल किया डैम की दिवार को गिराना तुमारी चाल थी तुमने किसानों की जिन्दगी बरबाद कर दी है साब जी हमें लगा आप हमारे भगवान है आप हम सब की जिन्दगी बचाने आये है इसलिए आप पर विश्वास करके ये सारी समीन आपको दे दी एक बार भी हमने नहीं सोचा लेकिन आपने हमारे साथ धोखा किया है जेस मिल्टे की हमारे पुरवजोने पूझा की जो जमीन हमें अपनी चान से में प्यारी आपने हमें पानी और हरी जमीन का सपना दिखाया आपने हमारे जिन्दगी बरबाद की आप कभी सुखी नहीं रहोगे बरबाद हो जाओगे जैसे हम बरबाद हो रहे हैं तुम भी हो जाओगे तुम्हारा कभी बना नहीं होगा आपने हो जाओगे आपने हो जाओगे आपने हो जाओ मिय बरबाद हो जाओगे कि श出を二ए दो डाओ ठो ढह कि अ Will be the मत ओां कि अ कि अ कि युए कि युऋ कि अ अझे गब दडलाए वालाए दडकर्ण दो हम और इतलाए अजया अभाकर्णा इतलाए अभाई जना हुआः लोग अपादूद एफ लो दो छो जागा हुआती दो एफ हम अगादी अजिए वग़ितलाए आधुदगर दिस भी हुआती अवगटरे रश्या है अवादी दो हाँ वाँ पार्वाट वाँ रखे जो अच्छा भूश्छा अच्छा आगे जा थे नागे जागे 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 किया इसने क्या किया इसने सच सच बता ये कुछ नहीं बोलेंगे सर इन्होंने साप के साथ धोखा किया है धोखे बाज आई ये इंसान मैं आपको बताता हूँ सच्चाई क्या है दरसल हुआ क्या बोल क्या ये सच है बोल बता हूँ सच्च क्या है पैसो के लाजच मैं मुस्से गवती हो गई मैंने पुलिस और उस वकिल का साथ दिया मुझे माफ कर दीजिये अरे पापी अरे पापी अरे पापी पापा का बिजनस बहुत बड़ा है सिर्फ किसानों की भलाई करने के लिए ताकि पूरे साल फसल उगाने में उन्हें पानी की कमी महसूस ना हो सिर्फ मेरे वादे को पूरा करने के लिए मुझसे एक भी सवाल किये बिना वो ये डाम बनाने के लिए तयार हो गए बिना प्रॉफिट की परवा किये उन्हें अपना पैसा इसमें लगा है आप लोगों को बेघर होने से बचाने के लिए आपकी खोई हुई जमीन की भरपाई करने के लिए जिस इनसान ने अपनी जमीन भी आपके नाम कर दी वो महान इनसान मेरे पापा है और आप लोग इन्हें धोके बास कह रहे थे ना ये आप लोगों के साथ कभी धोका नहीं करेंगे अरे ये तो आपके लिए अपनी जान भी दे देंगे चाहे इने कितनी भी बेजज़ती बरदाश्ट क्यों न करनी पड़े अपनी आखरी सास तक किसानों की भलाई के लिए काम करते रहेंगे अमीर होने के बावजूद मेहनत का मूल समझने वाले देवता जैसे इनसान मेरे पापा है एड़ोकेट को लकर्णी को फोन करो इन लेगल इशुद को वही हैंडर करेंगे हमारे जैसी कंपनीज के लिए इस तरह की लीगल प्रॉब्लम्स फेस करना तो आम बात है सा मेरा फोन दिसकनेक किया अभी बताते हूं हम इस तरह का डाम प्रॉजेक्ट पहली बार बना रहे हैं पर हमने किसानों से उनकी जमीन लेगली खरीदी थी फिर समझ में नहीं आ रहा है कि उन्हें प्रॉब्लम क्या है मेरे ख्याल से इसके पीछे किसी मिलिस्टर का हख लगता है अभी हम राजनीती के बार में बात ना करें तो ही अच्छा है फिलाल हमारा ध्यान इस तरह किसा जाए है कि हम अपने इसकाम को कैसे पुर्चोगी नहीं कि बात क्या है ये प्रॉजेक्ट हमारी कंपनी के लिए बहुत प्रस्टीजिस सा है बहुत करते करते फोन कार दिया अभी बताती हूँ इस तरह का कोई डैम का प्रॉजेक्ट हम लोग पहली बार ही बना रहे हैं पर हमें ये प्रॉजेक्ट बहुत चल्द पुरा करना हुए आरे हो और पापा फोन उठा लूँ इपर, सोरि, सोरि क्या बात है चिला क्यों रहे हो तुम अच्छा ठीक है, क्या बात है मैं होसेल में हुऊ यहां आ जाओ, जल्दी आओ आन्यों यह से बताती हूँ हां क्या है हरे हलो हलो हलो, मैं हूँ बेटख मैर पापा पापा अब अगर तुम इस वक्त विजी हो तो मैं बाद में फोन करूँ बाद क्या है पापा कुछ खास नहीं बिटा बात यह है कि हम तुम्हारी शादी अपने एक खास रिश्टेदार से करना चाह रहे हैं मैंने तुम्हारी राय पूछने के लिए फोन किया था कुछ बोल नहीं बें बिटा पापा शादी अगर तुम्हारी मर्गी हो तो ही पापा मुझे थोड़ा सोचने के लिए बग दीजे मैं आगको फोन करती हूँ ठीक है बिटा अच्छे बाद उसे थोड़ा सोचने के लिए बग चाहिए मैं उससे बात कर लूगा ठीक है भाई साब अच्छे बात है विश्व क्या बात है इतने गुसे में क्यों पूछ रहे हो अब क्या कह दिया मैंने इतना ही पूछना हो क्यों बुलाया है कुछ नहीं मैं पापा के साथ एक जरूरी मीटिंग में था उसे छोड़ कर आ रहा हूँ मैं अच्छा तो तुम्हारे पापा मुझसे जादा इंपोर्टन्ट हो गए ए क्या बक्वास कर रही हो तुम्हारे पापा इंपोर्टन्ट हो सकते है वैसे मेरे पापा मेरे लिए इंपोर्टन्ट है देखो, मेरे पापा के बार में कुछ मत बोलो तुम्हारे पापा अलग है, मेरे पापा अलग है पागलो जैसी बाते कर गी हो तुम मैं पागलो जैसी बाते कर रही हूँ तुम मुझे पागल कह रहे हो ठीक है, भूल जाओ, मैं आ गया हो ना, क्या बात है बोलो ऐसे ही ऐसे ही मतलब? ऐसे ही मतलब ऐसे ही तुमने मुझे बिना वज़े यहां बुलाया है क्या? अब बताओ ना, बात क्या है? बात यह है कि मैं घर जा रही हूँ क्यों? उन्होंने लड़का डूढ लिया है इसलिए तो तुमने हां कह दिया क्यों? हां नहीं बोली चाहिए थी तुम हां कैसे कह सकती हो? अपने पापा की पसंद को मैं ना कैसे कर दू तुम कौन होते हो मुझे यह बताने वाले कि मुझे क्या करना चाहिए? मैं कौन हो, जब तुम्हारा यहां कोई नहीं था तब तुम्हारा जिसने साथ दिया था ना वो हूँ मैं, अपने दिल से पूछ कर देखो तुम्हें जहां कहीं जाना था तुम्हारा ख्याल रखने जो आया था जिसकी मत मारी गई थी वो हूँ मैं, सही कह रहे हूँ, मैं कौन हूँ? हमारे बीच बस दोस्ती थी, और कुछ नहीं देखो गीता, तुम को एक बच्ची नहीं हो, मैं और तुम दोनों जानते हैं हमारे बीच क्या था? हम दोनों के बीच, क्या है बोलो, बताओ क्या है तो क्या हम दोस नहीं है लो फेर से शुरू हो गया दोस्ती का नाटक तुमने मुझे दोस्ती के नाम पे धोका दिया तुम दोके बाज हो यूरा चीटा इंसल्ट करोगी मेरी मजाब उड़ाओगे मेरा परिशान करना है मुझे मुझे पता है उस दिन जब बाइक पे मैंने तुम्हारे कंदे पर हाथ रखा था और एक्जाम हाल के बाहर सब के सामने तुम्हे गले लगाया था इसलिए तुम्हें ये बोल रहे हो ना छी कह रही हो ना मैं मुझे नहीं पता था कि तुम्हारी सोच तनी छोड़ी है बस छोड़ी सोच मेरी नहीं तुम्हारी है मेरे दिल में कुछ और और जुबान पे कुछ और ऐसा नहीं है मेरे दिल की बात तुम अब सुनो मैं तुम से बहुत प्यार करता हूँ इस येस येस आई हेट यू आई हीट यू क्योंकि जानती हो तुम जैसी पागल एकी के साथ रहा ना तो मैं भी पागल हो जाओगा भगवान का शुकर है कि मैं बज गया जो तुम से शादी करेगा ना जिन्दगी बरबाद हो जाएगी उसकी एई क्या कहा बरबाद तुम्हारी तरह कोई एरा गेरा नहीं होगा बहुत खास होगा अचा ठीक मेरे बाबा मेरे शादी किसी राजकुमार से करेंगे देखते हैं कि तुम कितना खुश रह पाती हो उस राजकुमार से शादी करके जितनी खुशी तुम्हे राजकुमारी बनाकर मैं देने वाला था उतना कोई और नहीं दे सकता तुम भी देख लोगी पापा हाँ बोलो बेटा मैं शादी के लिए तयार हूँ तुम तयार हो पर तुमने तो सोचने के लिए वक्त मागा था मैं यह सोचने के बाद ही बोल रही हूँ पापा मैं शादी के लिए तयार हूँ बेटा तुने अची तरह से सोच लिया है ना तु तयार है न? हाँ पापा, मैं तयार हूँ अच्छी बात है मैं घर आ रही हूँ हाँ ठीक है, गड़ी बेज देता हूँ जोती घीता देर साधी के लिए हाँ कर दी है तु गड़ी कर रही है गुस्से में लिया हुआ फैसना कभी ठीक नहीं होता तो बात यह पच्टाएगी आरिया से अच्छा लडगा तुझे जिन्देगी में कभी नहीं मिलेगा देख, मुझे पता है कि तु आरिया से प्यार करती है और जिससे तु प्यार करती है उससे दूर जाके तुछ भी हासल नहीं होगा गीता गीता, अपने इस एगों के चक्कर में ला तेरे दिल में चु आरिया केरे प्यार हैं से मत मार प्लीज गीता, मत चायार गीता मैं अपने पापा की मर्जी से ही शादी करूँगी उनके खिलाफ नहीं गीता गीता आजा बीटा पापा आजा बीटा मैं ठाब कही हूँ, थोड़ी देर आराम कर लूँ अच्छे बात हैं, जाओ साहाब, आजा क्या हुआ, आ रहा वो कौन है जू साहाब बाई सर पापा बिल्कुल नहीं उससे दोस्ती तोड़ दो क्यों पापा? कुछ साल पहले हम दोनों बहुत ही पक्के दोस्त हुआ करते थे एक दूसरे में जान बसती थी बहुत अक्सेशन कर, अभी तुमारे करियर की शुरुआत है और तुमें सरकार से इतना बड़ा प्रजेक्ट में दा। कॉर्चुलेशन्स थैंक यु रभी मेरा तो इंगीनियर बन गया, खा खा मिठाई खा बस अब बैंगलूरू छोड़कर वापस आजा, मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है जो मेरा है वो तेरा ही तो है, आजा हम साथ में खुशी-खुशी रहेंगे यार मेरी जिंदगी में और मेरी पढ़ाई में तुमने बहुत मदद की है, लेकिन अब अगर मैं कुछ नहीं बन भाया, तो मुझे लगेगा ये तुभारी बैजती है इसलिए मुझे लगता है कि मुझे कुछ दिनों के लिए बैंगलूर में जाकर कोशिश करनी चाहिए ए बदमाश, काम के लिए रुक रहा है या फिर कुछ और अरे या, ऐसे कोई बास नहीं है, देख रही हो न मा, क्या बहुत है तेरे लिए लड़की भी मैं ही डूड़ूँगा और शादी भी मैं ही कराऊंगा, वादा कर देखा न मा, कैसे होकुम जाड़ा है यह होकुम जाड़ता है तो तुम भी जाड़ो इधर तू मुझसे दूर जा रहा है और उधर मेरी बेहन मीरा भी मुझसे दूर है तो तू फिर से शुरू हो गया, देख रही ना भावी, देखो तुम दोलो भाई बहन को, मैं भलक क्यो दूल करूंगा मीरा मेडिकल की पढ़ाही करना चाहती थी, तो उसने तैयारी की मेरिट लिस्ट में उसका नाम भी आया मैंने उसे पढ़ने दिया, गलत क्या किया मैं बच्पन में मीरा की बगेर कभी नहीं रहा क्योंकि तु बैंगलूरू में है, इसलिए तुस पर विश्वास करके ही मैंने उसे बहाँ बेजा है तु बिलकुल फिकर मत कर, उसकी जिम्यदारी मेरी है उसे पर विकर मत कर दोड़ूरूरूरू पोग्पन मत कर दो थे थे प्यरूरूरूरूरूँ अवी प्यरूरू तु प्यरूरूरू मेरा प्यार सच्चा है और मैं तुम्हें बहुत चाहती हूँ सच में मैंने ये फैसला बिल्कुल भी जल्दबाजी में नहीं किया मैं सोच समझ कर ही तुम्हें ये बात बठा रही हूँ मैं कल ही इस बारे में नविसिमा से बात कर लेता हूँ भाईया को भी कुछ मंग बताना मेरे एक्सान सोचाने दो तुम्हें तो बताई है न उन्हें कितनी जल्दी गुसा आजाता है अगर वो नहीं माने तो मेरी बढ़ाई मैं करवा देंगी और मुझे सबर तस्तिक है वापस लेकर चली जाएंगे चीक है कल मैं किसी जरूरी काम से हैदराबाद जा रहा हूँ वापस लोटने में कुछ दिन तो लग जाएंगे अपना ख्यान रखना हूँ देर घाइश मान भाव क्या हुआ आज के दिन भी इतने उदास है मीरा की बहुत यादा रही है मुझे उसके बिना हर तेवहार बिल्कुल फीका लगता है पढ़ाई करने बाहर गई है तो हाँ इतने परेशान है जब शादी करके चली जाएगी तो क्या हाल होगा आपका नई ने ऐसा नहीं होगा क्या मतलब है आपका शादी नहीं करवाएंगी उसके करूंगा ना बिल्कुल करूंगा पर उसके लिए अपने ही गाउं का अपने ही आसपास का कोई अच्छा सा लड़का ढूडूँगा ताकि मीरा शादी के बाद भी मेरे पास इसी गाउं में रहे कहां से ढूलेंगे ऐसा लड़का अप क्यों हमारे गाउं में ऐसे लड़के नहीं है महेश तनका पूरी चाही तो यह मंदरी से काम किया कर ये कौन सा तरीका अपने माली को लूटता है गया आओ विश्वा ये परवरी के अकाउंट की किताबे हैं आप ही देख लीजिए इनका मन तो आज भी मीला के ही पास है परिवर आप देख तो लेती मालकिन तुमने चेक कर लिया न विश्वा हाँ चेक कर लिया तुम पर हमें पूरा भरोसा है जाओ जी साफू मैं चाता हूँ जोटी कौन है तो पर मीरा मात करो मीरा हाँ भया मैं ही हूँ चैसे हैं आप सब हम सब तो ठीक है पर तू थो हमें विलकुल भूली ही गई किकने महीने हो गा तुझे देगे परसो मैं तुछे मिलने बंगलोरु आ रहा हूँ अब मत आया बया पर क्यों मैं बंगलोरु में नहीं हूँ तो फिर मैं बाहर क्याम्प में हूँ भया फिर तू हम सबसे मिलने कब आईगी मीरा ख्याम की वज़े से एक चिगे से दूसरी चिगे जाना पड़ता है भाईया पक्का नहीं बता पाऊंगी कि कब आऊंगी इसके खत्म होने में तीन-चार महीने और लग जाएंगे क्या कहा तीन-चार महीने और हाँ भाईया एक बार खत्म हो जाए तो मैं सीधा आपके पास घर ही आजाओंगी भाईया अच्छा ठीक है फोन करके हाल चल बताती रहना छे भाईया मेरा कॉंग्रेचिलेशन्स मैंने रिपोर्ट्स पढ़ी तुम्हारी तीसरा महीना चल रहा है तुम्हें अम्हीं धा भाईव करा से द कंशा है य्म्हारी आपके परिवार के लिए अतीयुद्ध 거는 क्या रहा है यहां क्या चल रहा है यहां देख면णा मीरा की और इस लड़के की कुंदली बिलकुल बिल रहा है कुंडली मिलाने के लिए तुमसे किसने गाहा डॉक्टर है वो किसने बताया इसने पर्णी जी उठीए यहां से लड़का अच्छा है कुछ भी हो जाए मैं अपनी बेहन की शादी बाहर के लड़के से हर्गिस दे करूगा वो डॉक्टर है चाहे कोई भी हो मुझे इमांदा लड़का कहां से मिलेगा मैं उसे ढूटके ही खोपरी की कमाई के पैसे गिन लीजिए अभी नहीं विश्वा तुम जाओ लोड करना है इसलिए जाओ विश्वा अब बस करो इस घर के लिए तुमने बहुत काम कर लिया तुम से काम पर मताना बगवान के लिए मुझे ऐसा सदत से हो मैं कुछ समझा नहीं तुम्हारी और मेरा की शादी हमने तैक कर दी है साब जी हाँ विश्वा हमारे सामने पला बढ़ा है और हमारी मीरा के लिए इससे बेहतर लड़का नहीं मिलेगा गले ने जाओ अच्छो होगा अगर आप जादी से पहले अगर एक बार मीरा से बात कर ले तो नहीं रहे वो खलत होगा है वो क्यों बाई जब नसीमा ने अपने पूरे परिवार के सामने आपको मीरा कापती खोशित कर दिया है तो परिशान ही किया है उसे पता भी नहीं चलेगा कि आप उसे मिले हो भाई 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 दो अचल में आई नहीं क्या मतलब इस वक्तों अचल में नहीं तो काहीं है कहां जा सकती है वो काहीं हो इस जाके दिक आटो में को नाय है आं भी उकसा ने हो जत्य को है, कि इस वार एता लार भार, को थे हैंपरास जागार्स कीपा- श्क्रादास समीरा । परने मेना— बिश्ता हूरा, कि बा कि यज्धा सुर्पयार्स मोड़िते खेंँगा ये बात मेरे बहिया को मत बताना विश्वा फ्लीज मत बताना बहिया रजिस्टेशन कल सुबा दस मेज़े कि लेकि उसके बारे में तो ने विश्व क्या हुआ बात क्या है शाब जी मीरा मीरा शंकर शंकर वो तो रोब भाग एसा थी मीरा मेरी बहन है वो ऐसा कोई काम नहीं करेगी जिससे मेरा शर्म से सर जुग जाए शंकर मेरा जिकरी दोस्त है वो मुझे जोखा नहीं देगा इस परिवार मेरे बहुत है सायन है अगर आपको गलत लगत है आम जूबना रहू तो मेरी जीब कार दी अब साब जी साब जी मेरा मेरा प्रेगिननर ईसाब जी मेरा अपको पता नहीं उसने शंकर से शादी कर ली है क्या सुन रहा हूं है सुन रहे हुआ अपने किये हुए वादे को पूरा नहीं कर सका मुझे माफ कर दे रिश्वा आप क्यों माफी मांग रहे हैं साब आपके तो कोई खालती नहीं है चाहिए जो कुछ भी हो जाए मैं आपको छोड़ कर कहीं नहीं जाओंगा मैं अभी भी आपसे कह रहा हूं मैं आपकी बेहन से शादी करूँगा यह तुम क्या कह रहे है विश्वा अगर आप हाँ कहें तो मैं आपकी बेहन जोती से शादी करने के लिए देगार हूँ इसे कहते हैं सच्छा दोस्त क्या हमारा परिवार एक दोखे बाज के साथ रिष्टा रखेगा अभी तक मैंने तेरी हर बात मानी है पर इस बार तुझे मेरी बात मानी होगी मेरी बात मान तूसे भोल जा गीता, क्या तो आर्या से प्यार करती है, अगर उससे प्यार करती है तो किसी और इनसान से शादी मत करना बेठा तुने अभी यहा कह दिया पर सारी दयारियां हो जाने के बाद उन्हीं शर्मिटा करके चली मत जाना सब के सामने उटा सिर्च जग जाएगा गीता बस मा बच्पन से उन्होंने मेरे लिए प्यार का एक महल बनाया और उस महल की मुझे राजकुमारी बना कर रखा उट उस राजकुमारी की सामने नौकर बने रहे मैंने पूरी जिन्दगी जिस चीज पर हाथ रखा वो मुझे लाकर दी उन्होंने हमेशा अपनी बेटी की खुशी में अपनी खुशी ढूंडी जिसके बास प्यार करने वाला इसना अच्छा पिता हो उन्हें मैं दोगा कैसे दे सकती हूँ और वो भी अपने प्यार के लिए मा वो मेरे पापा ही है जिनोंने मुझे तब से प्यार किया जब मैं शाय ठीक से पापा भोलना भी नहीं जानती थी में जीने का कोई मतलम नहीं अगर मैंने अपने पापा की दिल को चोट पहुचाएं मैंने पहले भी कहा था आप भी कह रहे हो मैं अपने पापा की पसद की लड़के से ही शाधि करूँगी उसके अलावा किसी से करूँगी मा कि मेरा पती एक राजकुमार होगा मैं कुछ श्री राम की तरह है न वो सम जूट है कोई चन्व सही राजकुमार या श्रीराम नहीं बनता है दादी वो श्रीराम है या नहीं इस बात का पता चलेगा कि वो अपनी पीवी को कैसे रखता है जिन्दगी में सरूरी नहीं हम जो चाहें वो हमें मिल जाए अपने प्यार करने वालों के लिए कुर्बानी देना ही सिंदगी है अजिता के बार में कैसे पता चला आरिया इतने सालों तक मैंने तुमसे एक बात चुपा कर रखी लेकिन अब उसे बताने का वक्त आ गया अजिता कर दो आसिन्द राहिंत रह ब्रेकिन अच्पी कर पराइंगा कर दो आए इसा जो चोड़िके अच्पा न। बसेज़िके अच्पार अच्पार कर दो कर दो कि खेमी आजी है क्या बाद है जाए साल पहले जिसने हमें दोका दिया था ना आज उसने और उसके बेटे ने मिलकर किड्नेप कर दिया है भाई साब कहां पर है वो बाई आज तल बाद है भाई दो पाई है भाई कहां अड़ राद है आद है भाई पर दोका पाई तल झाल। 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 से टूह है झाल। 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 झाल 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 आपको एक बात बता आपके बेटी गीता को मैंने किर्नात नहीं किया झाल आप चो क्यों गरे उन्होंने ये फैसला किया और उन्हें सच का पता चल गया आपको वो सच नहीं जानना जो किसी को नहीं पता एरा प्यार सच्चा है ये सच है कि मैं शंकर को बहुत चाहती हूं भया शंकर? जी भया इनका नाम और आपका नाम एक ही है शंकर ठाक्टर शंकर भया अकाउंट्स तो मैच ही नहीं हो रहे हैं मुझे डर है कहीं हम पकड़े ना जाएं अबे रुक जा मैं बताताँ कि अकाउंट्स कैसे बरावर करने हैं शादी के बाद भी मेरे पास इसी गाउं में हैं अब ऐसे धूलेंगे आप ऐसा लड़का हमारे गाउं में ऐसे लड़के नहीं है क्या है तनका पूरी चाहिए तो इमानदारी से काम किया कर अपने माली को लूटने चला ये कौन से तरीका है ये वरवरी की अकाउंट्स की किताने हैं विश्वा हमें तुम्हारे उपर पूरा बरुसा है जाओ क्या का तीन चार महीने और जी बैया ठीक है मीरा फोन करके हाल चाल बताती रहना जी बैया मीरा कॉंग्रिचुलेशन्स अब क्या करें मेरा मुझे ये बच्चा चाहिए हलो हलो मीरा है क्या हाँ है एक मिनेट उसे बलाती हूँ हलो बैया क्या हुआ इपने दिनों तक तुमने मुझे फोन नहीं किया माया वो ऐसे ही वैसे ही सब ठेक तो है न जी बैया कोई परिशानी हो तो आप आराम से काम ख़द्म कर गया है यहाँ सब कुछ ठीक है ठीक है वो जरूर कुछ परिशानी में है और मुझे से छुपा रही है भाई ओपर का पैसा कितना रखो मैं कुछ भी हो जाए मैं अपनी बहन की शारी बाहर वाले से नहीं करूँगा मस देखता जा सर आपको एसे लेट सा भी हो जाता हा दूर दूरी कहानी बदल देंगा मिलकुर मिलेगा मैं उसे ढूब के खोपरे के कमाई के पैसे हैं गिन लीजिए न मेरी बहन मीरा की शादी तुमसे रोगी सार गले लगा मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई मुझे पहले ही नत्सीमा से बात करनी चाहीं थी माया पर अभी तुम चुपराव मीरा तुम दोनों इस ही वक्त मेरे साथ काओं चल रहे हो भाई बावी दोजल में हाई ही नहीं देख तो आटा में कौन आया है हाँ विश्वा यह सब क्या है भगवान के लिए यह बाद भाई या को मत बता ले पर तेरे भाई ने तो तेरी शादी मेरे साथ तै की थी ना जी क्या बोल रहे हो तुम तुम्हारी शादी मुझ से हो रही है हमारे घर के नौकर हो तुम मुझ से शादी करने का ख्यार तुम्हारे मन में आया भी कैसे मैं डॉक्टर शंकर से बहुत प्यार करती हूँ और इनसे मेरी शादी भी हो चुकी है इस्क्यूज मी रोकिये ब्लीज क्या हुआ शंकर सर मीरा को अकेले लगेज बैक करने में परिशानी होगी मैं उसकी मदद कर देता हूँ स्वारी शंकर टेंशन में ये बात मैं भूली आगा कोई बात ने सर मैं चला जाओंगा मेरे रास्ते में चलाएगा मैं उसे खात्म कर दूँगा मीरा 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 ये होस्टल की जाब यहीं भूल गई भाई होस्टल दरा वापई चलो हाँ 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 मीरा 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 नियो मीरा झाल झाल बाई कोई आ रहा है चलो भागते हैं चलो मीरा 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 किसे किया यह सब शंकर मीरा क्या बुझा बता यह सब किसे किया सकतनल वर्या किखरी वर्या ज़र्य वर्या किसे किलीव दो आफ बुझा वयुत मैं आफ इसली स्कतेजिय को सब्सक्तरं करें लें किस को बचका कृछी très मैं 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 आख इस मुवी इस इंकोड़े बाबाएच्टी डॉट काम सर सौरी हम शंकर को नहीं बचा पाए हमने बच्चे को बचानी के लिए बच्चानी के लिए अपरेशन किया है सेवन मेंस प्री मेच्च्च बच्च बेभी मिया हम हम बाइ पक्का मर गया होगा मिया जंख मिया काफे भी कती होगी है चलो यहां से चलते हैं एक्सिडेंट के बाद आप सड़क पर बेहोश मिले चार लोगों ने आपको हॉस्पिटल में एड्मिल्ट किया इस बात को तफरीबन चार हफते हो चुके हैं अब चार हफते से ट्रांस कुमा में थे चार हुआ अगर उस दिन मैंने मर्सिम्हा को सच बता दिया होता, तो तो कभी अनाप नहीं होता पर अगर अगर मैंने उसे सच बताया, तो उसकी प्याहिन विद्पा हो जाएगी ये सच किसी को पता नहीं चालना चाहिए अगरा विद्पा हो जब खाहिए ये सच बता तो चाहिए ये सच किसी को खाएगी ये सकाल Norma तो किसी को भी खाएगी ये सच बता चाहिए ये सच बतागा मेरे आसूं से, तुम्हारी आउख्रों में अगर आसू आते हैं, तो आज के बाद मैं कभे नहीं देंगा, तेरे चेहरे पर, मुझे हमेशा हसी भी पूचाहिए, आज के बाद, मैं तेरे लिए ही जीओंगा बस, यज की बाद चया, आते हैं, पुम्हारी आसू आ साकि ज यज का लोला, मैं बाद, आस किन मैं कesus, बाद, आप रात, आते हैं, पूचाहिए ... मैं बाद, मैं जुम्हां के जीओड़ा के शोंख्रे हैं.... . . . . . . . . अगर कोई पास भिया तो मैं इसे मार दूगा अगर है क्टests सविक्ति कोई खीमे का से कन्ति जुखकों आ इस सोगी शुखक जड़ 현재 कर वो जब जा प्रोग्जा शांकार प्रोग्जा शांकार मैं इसे मार दूगा तेरी वज़ा से मैंने अपनी पहन को अपनी आखो के सामने मरते हो देखा उसके पेट में बल रहे है बच्चे को मारने की हिम्मद तुझे कैसे होई जिसे अपने परिवार के साथ रहकर जिन्दगी की हर खोशिया जीनी चाहिए थी उससे तुने अलात बना दिया वो अपने भाई से माफी मानना चाहती थी सिर्फ तेरी वज़ा से नहीं मान पाई बहुत दर्थ सहे उसने मैं यसे कहना कि मुझे माप कर दे सक्क्षक सुझा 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 जो गलती उस वब के लिए वही गलती मैं दुबारा नहीं करना चाहता हूँ तुमारी बेटी मैं यहाँ आपकी बेटी को भगाने नहीं आया था मस आपको यह बताने आया था कि मेरे पापा धोके बास नहीं है एक सच्छे दोस्त है कि मेरे भाने पिए नहीं हुआ हिए उचाँ को यह रुद Ô